नमस्कार मित्रों, Satya Vachan कार्यक्रम के एक और श्रृंखला में मैं आप सबका सहृदय स्वागत करता हूँ। मेरा विश्वास है कि Satya Vachan के धारावाहिक अध्ययन के द्वारा आपको पवित्र शास्त्र की सत्यता को समझने में सहायक सिद्ध हो रही है। यदि आप इससे आशीषित हो रहे हैं तो हमें अपनी गवाही जरूर बताएँ कि हम आपके कारण परमेश्वर को धन्यवाद दे सकें और प्रार्थना कर सकें कि परमेश्वर आपको दिन प्रतिदिन अपने ज्ञान में बढ़ाए। परमेश्वर संसार के हर जाति के लिए परमेश्वर है और उसका वचन भी हर एक व्यक्ति के लिए है। परमेश्वर अपने वचन के माध्यम से उसके खोजियों को अपनी बातें प्रकट करता है। बाइबल में प्रेरितों के काम नामक पुस्तक उसके 17 अध्याय और 26-27 पद में लिखा है, उसने एक ही मूल से मनुष्यों की सब जातियां सारी पृथ्वी पर रहने के लिए बनाई हैं और उनके ठहराए हुए समय और निवास के सिवानों को इसलिए बांधा है कि वे परमेश्वर को ढूंढें, कदाचित उसे टटोल कर पा जाएं तो भी वह हम में से किसी से दूर नहीं। Satya Vachan का सिलसिलेवार अध्ययन इसे और करीब से जानने के लिए आपके लिए इसे प्रस्तुत करता है। यह परमेश्वर के उद्देश्यों को हमें समझने के लिए प्रदान किया गया है। जब हम उसे समझते हैं तो हम उसकी महिमा करने के लिए प्रेरित होते हैं दोस्तों, और परमेश्वर उसकी महिमा करने वालों से प्रेम करता है, वह उनको कभी नहीं छोड़ता। आज के अध्ययन के द्वारा इसे और अधिक स्पष्ट रूप से हम समझने पाएंगे कि वह हमारे लिए कैसा महान परमेश्वर है। आइए हम अपने अध्ययन में आगे बढ़ें।
प्रिय मित्र, पिछले अध्ययन में हम देख रहे थे कि परमेश्वर ने जिस भी मनुष्य को काम में लिया उसे धीरज का पाठ अवश्य पढ़ाया, क्योंकि परमेश्वर के काम में शीघ्रता की आवश्यकता नहीं है। यह परमेश्वर की रीति है कि वह धीरज से काम लेता है। आज हम अपने अध्ययन में आगे बढ़ेंगे और पहला शमूएल की पुस्तक 21 अध्याय उसके 9 पद में पढ़ेंगे। यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है, याजक ने कहा, हाँ, पलिश्ती गोलियत जिसे तूने एला तराई में घात किया, उसकी तलवार कपड़े में लपेटी हुई एपोद के पीछे रखी है। यदि तू उसे लेना चाहे तो ले ले, उसे छोड़ और कोई यहाँ नहीं है। दाऊद बोला, उसके तुल्य कोई नहीं, वही मुझे दे।
दाऊद अपनी युवावस्था में गोफन चलाने में दक्ष था, परंतु संभव है कि राजमहल में लंबे समय तक रहने के बाद उसे अपनी गोफन पर भरोसा न रहा हो। इस समय उसे तलवार की आवश्यकता थी और वह गोलियत की तलवार काम में लेगा, क्योंकि उस समय वही उपलब्ध थी। पहला शमूएल इक्कीस अध्याय के दस पद में आगे लिखा है, तब दाऊद चला और उसी दिन शाऊल के डर के मारे भागकर गत के राजा आकीश के पास गया। दाऊद शाऊल से यथासंभव दूर चला गया। वह आकीश के क्षेत्र में पहुँच तो गया, परंतु उसे वहाँ संकट का बोध हुआ। वे इस्राएल के बैरी थे, अतः दाऊद को पागलपन का नाटक करना पड़ा। पहला शमूएल इक्कीस अध्याय के पंद्रह पद में लिखा हुआ है, क्या मेरे पास बावलों की कुछ घटी है कि तुम उसको मेरे सामने बावलापन करने के लिए लाए हो? क्या ऐसा जन मेरे भवन में आने पाएगा? दाऊद का नाटक सफल हुआ और राजा आकीश ने उस पर विश्वास कर लिया। अब दाऊद का संकट टल गया था। अब हम देखते हैं दाऊद ने अपने पराक्रमी आदमियों को इकट्ठा किया। अब शाऊल प्रत्यक्ष रूप से दाऊद के प्राण का खोजी हो गया था, परंतु योनातान ने उसे गुप्त भाषा में समझा दिया था कि वह वहाँ से भाग जाए। वहाँ से भागकर दाऊद नोब में अहीमेलेक याजक के पास पहुँचा। वहाँ उसने भेंट की उठाई गई रोटियाँ ली और खाई। वहाँ से चलकर वह गत के राजा आकीश के पास पहुँचा, परंतु खतरे का बोध पाकर वह पागल का नाटक करने लगा। वहाँ से बचकर दाऊद अदुल्लाम की गुफा में पहुँचा। मेरे मित्रों, यहाँ पर अध्याय 21 समाप्त होता है और अब हम अपने अध्ययन को अध्याय 22 से जारी रखेंगे। अध्याय 22 में दाऊद के जीवन का वह समय दिया गया है जब वह गुफाओं में छिपा हुआ था। सीख रहा था कि राजा के काम में शीघ्रता की आवश्यकता नहीं है। परमेश्वर उसे शिक्षण एवं प्रशिक्षण प्रदान कर रहा है, जैसे उसने अपने अन्य जनों के साथ किया था। शाऊल से छिपने के इस समय में उसको ढूंढा जा रहा था, उसका पीछा किया जा रहा था, वह मारा मारा फिर रहा था। राजा के क्रोध के कारण उसे जंगल में और गुफाओं में छिपना पड़ रहा था। इस समय दाऊद ने अपने लिए कहा, पहला शमूएल 26 अध्याय के 20 पद में लिखा है, इसलिए अब मेरा लहू यहोवा की आँखों की ओट में भूमि पर न बहने पाए। इस्राएल का राजा तो एक पिस्सू ढूँढने आया है, जैसा कि कोई पहाड़ों पर तीतर का अहेर करे। अब हम देखते हैं पहली बात यहाँ पर, मैं जंगल के धनेश के समान हो गया हूँ। भजन संहिता 102 के 6 में मैं जंगल के धनेश के समान हो गया हूँ। दूसरा, मैं उजड़े स्थान के उल्लू के समान बन गया हूँ। भजन संहिता 102 के दूसरे पार्ट में है।
मैं उजड़े स्थानों के उल्लू के समान बन गया हूँ। तीसरा, मेरा प्राण सिंहों के बीच में है। भजन संहिता संतावन का चार। मेरा प्राण सिंहों के बीच में है, मुझे जलते हुओं के बीच में लेटना पड़ता है। अर्थात ऐसे मनुष्यों के बीच में जिनके दांत बर्छी और तीर हैं और जिनकी जीभ तेज तलवार है। चौथी बात, उन्होंने मेरे पैरों के लिए जाल लगाया है। भजन संहिता संतावन के छह पद। उन्होंने मेरे पैरों के लिए जाल लगाया है, मेरा प्राण ढला जाता है। उन्होंने मेरे आगे गड्ढा खोदा, परंतु आप ही उसमें गिर पड़े। शाऊल से भागने के इन वर्षों में दाऊद पूरी तरह थक चुका था। शाऊल उसकी जान के पीछे पड़ गया। तब वह अदुल्लाम की गुफा में छिप गया। यह स्थान यरूशलेम के दक्षिण पश्चिम में पलिश्तियों और हेब्रोन के मध्य की घाटी है, जो एक प्रकार का चट्टानी किला है। पहला शमूएल की पुस्तक 22 अध्याय उसके एक और दो पद में हम पढ़ते हैं, दाऊद वहां से चला और बचकर अदुल्लाम की गुफा में पहुंच गया। यह सुनकर उसके भाई वरन उसके पिता का समस्त घराना वहां उसके पास गया। और जितने संकट में पड़े थे और जितने ऋणी थे और जितने उदास थे, वे सब उसके पास इकट्ठे हुए और वह उनका प्रधान हुआ और कोई चार सौ पुरुष उसके साथ हो गए। दाऊद और प्रभु यीशु मसीह में अद्भुत तुलना की जा सकती है। जब उसे त्यागा गया था, दाऊद का यह परित्याग लगभग दस वर्ष का था, जो प्रभु के वर्तमान समय के साथ समतुल्य है। आप और मैं उसके परित्याग के युग में वास करते हैं। संसार ने मसीह को वैसे ही त्याग दिया है जैसे दाऊद को त्याग दिया था और एक जानवर की तरह भटक रहा था। उसका बैरी शाऊल चारों ओर से घेरे हुए था और हमारा बैरी शैतान भी चारों ओर से, अर्थात चारों दिशा में है और हमें घेरे है। पहला पतरस की पत्री पांच अध्याय के आठ पद में हमें चिताया गया है, सचेत हो और जागते रहो, क्योंकि तुम्हारा विरोधी शैतान गरजने वाले सिंह के समान इस खोज में रहता है कि किसको फाड़ खाए। यही दाऊद ने कहा था, मेरा प्राण सिंहों के बीच में है। आज हम भी यही बात कह सकते हैं। इन दिनों प्रभु यीशु मसीह इस संसार में से अपने नाम के लिए एक जाति तैयार कर रहा है। वह बोझ से दबे, कर्ज से दबे और संतोष से रहित उदास मनुष्यों को बुला रहा है। दाऊद के युग में भी यही तीन मानव वर्ग उपस्थित थे। उस समय संकट में पड़े मनुष्य वे थे जिन्हें शाऊल ने सताया था। दाऊद बहुत समय से शाऊल के संपर्क में नहीं था। शाऊल के अनेक निष्ठावान जीवन संकट के कारण भागकर दाऊद से मिल गए थे।
यदि आपने संसार में अन्याय की मार सही है, यदि आपने पक्षपात सहा है, यदि आप पीड़ित हैं और जानते नहीं कि कहाँ जाएं, तो प्रभु यीशु मसीह को देखें। आज मनुष्य परेशानियों से मुक्ति पाने के लिए तरह-तरह के मार्ग और उपाय खोजता है, नशा, मदिरा, आत्महत्या आदि। परंतु एक ऐसा मनुष्य है जो आज हम सबको बुला रहा है। लूका रचित सुसमाचार 19 अध्याय के 10 पद में लिखा है, मनुष्य का पुत्र खोए हुओं को ढूंढने और उनका उद्धार करने आया है। वह आपकी सहायता करना चाहता है। जी हाँ, वह आपकी सहायता करने में सक्षम है। इब्रानियों के पत्र 2 अध्याय के 18 पद में लिखा है, क्योंकि जब उसने परीक्षा की दशा में दुख उठाया तो वह उनकी भी सहायता कर सकता है जिनकी परीक्षा होती है। क्या आपकी परीक्षा और परख हो रही है? क्या आप संकट में हैं? आपको मुक्तिदाता की आवश्यकता है और वह आज उनको बुला रहा है जो उसके पास इसी क्षण आने को तैयार हैं। क्या आप तैयार हैं? दाऊद के परित्याग के समय वे भी उसके पास आए जो ऋणी थे। ऋण एक प्रकार का कैंसर है जो किसी भी परिस्थिति में विनाश लाता है। उस युग में ऋणी मनुष्य की अपनी संपदा जब्त कर ली जाती थी और उसे दासत्व में बेच दिया जाता था। मनुष्य को सुरक्षित रखा जाना था, परंतु वे सुरक्षित नहीं थे। शाऊल ऋणी मनुष्यों को दासत्व में जाने देता था। वह मूसा की व्यवस्था को लागू नहीं कर रहा था। पाप ने हमें परमेश्वर को ऋणी बना दिया है। आपको स्मरण होगा कि प्रभु यीशु ने जो प्रार्थना करनी सिखाई थी उसमें यह भी है, हमारे अपराधों को क्षमा कर। केवल परमेश्वर ही है जो हमारे अपराधों को क्षमा कर सकता है। क्षमा सदैव ऋण के चुकाए जाने पर आधारित होती है और ऋणी को भागना पड़ता है। दाऊद ने तो किसी का ऋण नहीं चुकाया, परंतु मसीह यीशु ने चुकाया। उसने क्रूस की मृत्यु द्वारा यह ऋण चुकाया। उसने हमें मुक्त किया। प्रभु यीशु मसीह ने आपके और मेरे लिए यह किया है। यदि आपको ऐसा प्रतीत हो कि आप परमेश्वर के ऋणी हैं और आपके पास ऋण चुकाने का साधन नहीं है, तो मसीह यीशु आपका ऋण चुका देगा। आप भागकर उसकी शरण में आ सकते हैं। यह कैसा अद्भुत सौभाग्य है। मेरे मित्र जितने उदास थे वे सब दाऊद के पास आए थे। उनके जीवन में कड़वाहट भरी हुई थी। जीवन की परिस्थितियों और अनुभवों के कारण उनका मन खट्टा हो गया था। पिछले कुछ वर्षों से मैं संसार में बड़ी बेचैनी देख रहा हूँ। कहीं-कहीं तो वह बाढ़ के समान दिखाई देती है। किसी न किसी कारण से मनुष्य जुलूस और विरोध प्रदर्शन करता है। असंतोष और अधीरता छिपी हुई है। यदि जीवन में परमेश्वर का हाथ न हो तो वह कड़वाहट से भर जाता है। उत्पत्ति की पुस्तक के अंतिम अध्यायों में यूसुफ की कहानी में यह तथ्य स्पष्ट है।
आज एक ऐसा मनुष्य है जिसके पास आप आ सकते हैं। वह एक अस्वीकृत राजा प्रभु यीशु मसीह है। उसने कहा है मत्ती रचित सुसमाचार ग्यारह अध्याय के अट्ठाईस पद में, हे सब परिश्रम करने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। और यूहन्ना रचित सुसमाचार सात अध्याय उसके सैंतीस पद में उसने कहा, यदि कोई प्यासा हो तो मेरे पास आए और पिए। निर्वासन में जैसे दाऊद ने इन चार सौ संकटग्रस्त ऋणी और उदास मन के लोगों को पाया, वह इस युग में प्रभु यीशु का चित्र है जहां उसका परित्याग हुआ। वह अपने नाम के लिए इस संसार के लोगों को बुला रहा है। पहला शमूएल बाईस अध्याय उसके तीन और चार पद में हम पढ़ते हैं, यहाँ लिखा है, वहां से दाऊद ने मोआब के मिस्पा में जाकर मोआब के राजा से कहा, मेरे पिता को अपने पास तब तक आकर रहने दो जब तक कि मैं ना जानूं कि परमेश्वर मेरे लिए क्या करेगा। और वह उनको मोआब के राजा के सम्मुख ले गया। और जब तक दाऊद उस गढ़ में रहा तब तक वे उसके पास रहे। मेरे मित्रों, दाऊद से कई पीढ़ी पूर्व एक और परिवार था जो मोआब जाकर बस गया था। आपको स्मरण होगा कि इसराइल में अकाल के कारण एलीमेलेक अपने परिवार के साथ मोआब चला गया था और बाइबल की कहानी में रूत का प्रवेश हुआ। दाऊद का पिता उस मोआबीन रूत का पोता हुआ। निसंदेह यही कारण था कि मोआब के राजा ने उन्हें मोआब में शरण दी। इसराइल को छोड़कर मोआब जाने का अर्थ यह हुआ कि दाऊद वास्तव में अत्यधिक भयभीत था। यहाँ तक मेरा अपना विचार है, उसे इसराइल नहीं छोड़ना था क्योंकि परमेश्वर उसकी रक्षा करता। उसका विश्वास भी अब्राहम की नाई डगमगाया था जब अब्राहम मिस्र गया था। अब हम आगे देखते हैं, शाऊल परमेश्वर के याजकों का संहार करता है। पहला शमूएल की पुस्तक बाईस अध्याय उसके पांच से आठ पद में लिखा हुआ है, फिर गाद नामक एक नबी ने दाऊद से कहा, इस गढ़ में मत रह, चल यहूदा के देश में जा। और दाऊद चलकर हेरेत के जंगल में गया। तब शाऊल ने सुना कि दाऊद और उसके संगियों का पता लग गया है। उस समय शाऊल गिबा के ऊंचे स्थान पर एक झाऊ के पेड़ के नीचे हाथ में अपना भाला लिए हुए बैठा था और उसके सब कर्मचारी उसके आसपास खड़े थे। तब शाऊल अपने कर्मचारियों से जो उसके आसपास खड़े थे कहने लगा, हे बिन्यामीनियों सुनो, क्या यिशै का पुत्र तुम सबों को खेत और दाख की बारियां देगा? क्या वह तुम सबों को सहस्त्रपति और शतपति करेगा? तुम सबों ने मेरे विरुद्ध क्यों राजद्रोह की गोष्ठी की है? और जब मेरे पुत्र ने यिशै के पुत्र से वाचा बांधी, तब किसी ने मुझ पर प्रकट नहीं किया, और तुम में से किसी ने मेरे लिए शोकित होकर मुझ पर प्रकट नहीं किया कि मेरे पुत्र ने मेरे कर्मचारी को मेरे विरुद्ध ऐसा घात लगाने को उभारा है जैसा आज के दिन है। सुनकर ऐसा प्रतीत होता है कि शाऊल में शंका करने की प्रवृत्ति उत्पन्न हो रही थी। संभवतः उसमें उत्पीड़न मनोग्रंथि का विकास भी हो गया था, क्योंकि उसने यह पाया कि उसका अपना पुत्र ही उसके साथ निष्ठावान नहीं था। वह सोच रहा था कि उसके अपनों ने उसे नहीं बताया कि दाऊद कहाँ है। एक मनुष्य था जिसे पता था कि दाऊद कहाँ है और उसने शाऊल को जानकारी दी। वह वहां परमेश्वर के भवन में था जब दाऊद ने भेंट की रोटियां खाई थी। पहला शमूएल बाईस अध्याय उसके नौ और दस पद में लिखा हुआ है, तब एदोमी दोएग ने, जो शाऊल के सेवकों के ऊपर ठहराया गया था, उत्तर देकर कहा, मैंने तो यिशै के पुत्र को नोब में अहीतूब के पुत्र अहीमेलेक के पास आते देखा और उसने उसके लिए यहोवा से पूछा और उसे भोजन वस्तु दी और पलिश्ती गोलियत की तलवार भी दी। दोएग से जानकारी लेकर शाऊल याजक अहीमेलेक के पास जाने का निर्णय लेता है। पहला शमूएल बाईस अध्याय के ग्यारह से चौदह पद में हम पढ़ते हैं, तब राजा ने अहीतूब के पुत्र अहीमेलेक याजक को और इसके पिता के समस्त घराने को, अर्थात नोब में रहने वाले याजकों को बुलवा भेजा। और जब वे सब के सब शाऊल राजा के पास आए, तब शाऊल ने कहा, हे अहीतूब के पुत्र सुन। वह बोला, हे प्रभु, क्या आज्ञा? शाऊल ने उससे पूछा, क्या कारण है कि तू और यिशै के पुत्र दोनों ने मेरे विरुद्ध राजद्रोह की गोष्ठी की है? तूने उसे रोटी और तलवार दी और उसके लिए परमेश्वर से पूछा भी, जिससे वह मेरे विरुद्ध उठे और ऐसा घात लगाए जैसा आज के दिन है। अहीमेलेक ने राजा को उत्तर देकर कहा, तेरे समस्त कर्मचारियों में दाऊद के तुल्य विश्वास योग्य कौन है? वह तो राजा का दामाद है और तेरी राजसभा में उपस्थित हुआ करता और तेरे परिवार में प्रतिष्ठित है। शाऊल ने अहीमेलेक और नोब के अन्य याजकों को बुलाया। शाऊल ने अहीमेलेक से दाऊद की सहायता करने का स्पष्टीकरण मांगा। उसने राजा को सच्चाई बता दी। उसके उद्देश्य भले थे और उसे इस तथ्य का बोध नहीं था कि दाऊद ने उससे सच छिपाया था। आगे चलकर दाऊद को दुख हुआ था कि उसने अहीमेलेक को भ्रम में रखा कि वह राजा के काम से निकला था।
पहला शमूएल बाईस अध्याय उसके पंद्रह से सत्रह पद में हम पढ़ते हैं, क्या मैंने आज ही उसके लिए परमेश्वर से पूछना आरंभ किया है? वह मुझसे दूर रहे। राजा न तो अपने दास पर ऐसा कोई दोष लगाए, न मेरे पिता के समस्त घराने पर, क्योंकि तेरा दास इन सब बातों के विषय कुछ भी नहीं जानता। राजा ने कहा, हे अहीमेलेक, तू और तेरे पिता का समस्त घराना निश्चय मार डाला जाएगा। फिर राजा ने उन पहरुओं से जो उसके आसपास खड़े थे आज्ञा दी, मुड़ो और यहोवा के याजकों को मार डालो, क्योंकि उन्होंने भी दाऊद की सहायता की है और उसका भागना जानने पर भी मुझ पर प्रकट नहीं किया। परंतु राजा के सेवक यहोवा के याजकों को मारने के लिए हाथ बढ़ाना न चाहते थे। क्रोध के कारण शाऊल कुछ नहीं सुनना चाहता था। उसने याजकों की हत्या का आदेश दिया। उसके सेवक इस आज्ञा पालन पर पीछे हटे, परंतु शाऊल अपने विद्रोह और पाप में इतना आगे बढ़ चुका था कि वह रुकने के लिए तैयार नहीं था। तो उसने दोअग को आज्ञा दी कि वह इस गंदे काम को उसके लिए करे। पहला शमूएल बाईस के अठारह में आगे हम पढ़ते हैं, तब राजा ने दोअग से कहा, तू मुड़कर याजकों को मार डाल। तब एदोमी दोअग ने मुड़कर याजकों को मारा और उस दिन सनी वाला एपोद पहने हुए पचासी पुरुषों को घात किया। शाऊल का यह अपराध अत्यधिक गंभीर और भयावह था। यदि परमेश्वर पहले उसका त्याग नहीं करता तो निश्चय ही अब करता। पहला शमूएल बाईस अध्याय के उन्नीस पद में लिखा है, और याजकों के नगर नोब को उसने स्त्रियों, पुरुषों और बाल बच्चों और दूध पीतों और बैलों, गधों और भेड़ बकरियों समेत तलवार से मारा। शाऊल की कड़वाहट और उसका प्रतिकार सीमा पार कर गया था। हमें आज कड़वाहट में सावधान रहना है, वरन इसकी चेतावनी भी हमें दी गई है। इब्रानियों के पत्री बारह अध्याय उसके पंद्रह पद में लिखा है, ध्यान से देखते रहो, ऐसा न हो कि कोई परमेश्वर के अनुग्रह से वंचित रह जाए या कोई कड़वी जड़ फूट कर कष्ट दे और उसके द्वारा बहुत से लोग अशुद्ध हो जाएं। परमेश्वर के जनों के मन में कड़वाहट के आ जाने से वो भ्रष्ट और भयंकर बात होती है। मैंने कलीसियाओं में देखा है, कलीसिया के पदाधिकारी अपने पद को मसीह के महिमान्वयन में उपयोग नहीं करते हैं। वे किसी न किसी के प्रति द्वेष, कड़वाहट, प्रतिकार, घृणा उगलने के लिए अपना पद काम में लेते हैं। कड़वाहट के अधीन हो जाना अति भयंकर बात है। शाऊल के साथ ऐसा ही हुआ। वह निश्चय ही शैतान का जन था। आप और मैं किसी को भय और प्राण की कड़वाहट में देख उसके उद्धार के विषय में निश्चित नहीं कह सकते, चाहे वह प्रभु की सेवा में सक्रिय ही क्यों न हो। ऐसी स्थिति में गेहूं से जंगली घास चुनना कठिन होता है। यहाँ भी ऐसा ही था।
मित्रों, यहाँ पर अध्याय 22 समाप्त होता है और अब हम अपने अध्ययन को अध्याय 23 से जारी रखेंगे। विषय है, निर्वासन में भी परमेश्वर दाऊद की सुधि लेता है। दाऊद अपने 600 साथियों के साथ अब भी भाग रहा था। योनातान ने दाऊद से भेंट की और परमेश्वर की चर्चा करके उसको ढाढ़स दिलाया। तब हम देखते हैं दाऊद पलिश्तियों से युद्ध करता है। पहला शमूएल की पुस्तक तेईस अध्याय उसके एक से पांच पद में लिखा है, तब दाऊद को यह समाचार मिला कि पलिश्ती लोग कीला नगर से युद्ध कर रहे हैं और खलिहानों को लूट रहे हैं। तब दाऊद ने यहोवा से पूछा कि क्या मैं जाकर पलिश्तियों को मारूं? यहोवा ने दाऊद से कहा, जा और पलिश्तियों को मार के कीला को बचा। परंतु दाऊद के जनों ने उससे कहा, हम तो इस यहूदा देश में भी डरते रहते हैं। यदि हम कीला जाकर पलिश्तियों की सेना का सामना करें तो क्या बहुत अधिक डर में न पड़ेंगे? तब दाऊद ने यहोवा से फिर पूछा और यहोवा ने उसे उत्तर देकर कहा, कमर बांधकर कीला को जा, क्योंकि मैं पलिश्तियों को तेरे हाथ में कर दूंगा। इसलिए दाऊद अपने जनों को संग लेकर कीला को गया और पलिश्तियों से लड़कर उनके पशुओं को हाँक लाया और उन्हें बड़ी मार से मारा। यों दाऊद ने कीला के निवासियों को बचाया। इसराइल के सदा के बैरी पलिश्ती कीला के निवासियों के खलिहानों को लूट रहे थे। यहाँ ध्यान दीजिए कि कीला की सहायता करने से पूर्व दाऊद ने परमेश्वर की इच्छा की खोज की। यद्यपि दाऊद शाऊल से बचकर भाग रहा था, उसने परमेश्वर की प्रजा की सहायता की। शाऊल को जब यह समाचार मिला कि दाऊद और उसके साथी बेड़े वाले नगर में हैं, तो वह प्रसन्न होकर अपनी सेना के साथ वहां गया कि पकड़ पाएगा। दाऊद ने फिर परमेश्वर से पूछा कि वह क्या करे। परमेश्वर ने उससे कहा कि कीला के निवासी उसे शाऊल को पकड़वा देंगे, अतः वह वहां से भाग जाए। अब हम आगे पढ़ते हैं पहला शमूएल तेईस अध्याय के तेरह पद में लिखा है, तब दाऊद और उसके जन जो कोई छह सौ थे कीला से निकल गए और इधर उधर जहां कहीं जा सके वहां गए। और जब शाऊल को यह बताया गया कि दाऊद कीला से निकल भागा है, तब उसने वहां जाने का विचार छोड़ दिया। अर्थात वे दल बनाकर नहीं, विसर्जित होकर वहां से निकल गए। अब हम आगे देखते हैं, शाऊल दाऊद का पीछा करता है। योनातान और दाऊद वाचा बांधते हैं। पहला शमूएल की पुस्तक तेईस अध्याय उसके चौदह से सोलह में लिखा हुआ है, तब दाऊद तो जंगल के गढ़ों में रहने लगा और पहाड़ी देश के जीप नाम जंगल में रहा और शाऊल उसे प्रतिदिन ढूंढता रहा।
परंतु परमेश्वर ने उसे उसके हाथ में न पड़ने दिया और दाऊद ने जान लिया कि शाऊल मेरे प्राण की खोज में निकला है और दाऊद जीप नाम जंगल के होरेस नाम स्थान में था और शाऊल का पुत्र योनातान उठकर उसके पास होरेस में गया और परमेश्वर की चर्चा करके उसको ढाढ़स दिलाया। यहाँ पर ध्यान दीजिए कि योनातन अपने मित्र दाऊद के साथ अत्यधिक विश्वास योग्य है और उसे ढाढ़स बंधाने की ही बातें करता है। आज आप अपने मित्र के लिए क्या करते हैं?
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।
मित्रों, दाऊद के भजनों को पढ़ने और गाने से मन को एक अति शांति प्राप्त होती है। ऐसा लगता है कि वह हमारी आंतरिक पीड़ाओं को जानता है। उसके गीत हमारे मन की बातों को प्रकट करते हैं। ये बात सच है कि दाऊद को प्रशिक्षित करने के क्रम में जो घटनाएं घटती हैं, यदि आप उसे ध्यान से देखेंगे तो हमारे दुख उसके सामने कुछ भी नहीं है। दाऊद जब अंधकार की घाटी में से होकर गुजरा तो वह परमेश्वर को सहायता के लिए पुकारता है और परमेश्वर ने उसे उत्तर दिया, जहां से हमारे मन को शांति देने वाले गीत और भजन संहिता मिलते हैं और उभर कर आते हैं। यदि आपने यीशु के उद्धार के कार्य को जाना है तो अपने उत्तम मित्र को आपने पाया है, क्योंकि वह हमारे हर दुख में दुखी होता है। दाऊद को योनातन के रूप में एक विश्वास योग्य मित्र मिला था, जिसमें होकर परमेश्वर ने अपने होने वाले को प्रकट किया। लेकिन आज हम में से हर एक के लिए वह एक सच्चा मित्र है, जिसने हमारे गुनाहों का दाम चुका दिया है। यदि हम उसके सन्मुख अपने पापों का बोझ डाल दें तो वह हमारा सारा बोझ उठाने के लिए तैयार है। दोस्तों, कई बार हम जीवन की निराशा और असंतोष में इसलिए पड़ जाते हैं क्योंकि हम चाहते तो हैं कि संकट से छुटकारा पाएं, लेकिन हम उसे पुकारते नहीं हैं। दाऊद कहता है, परख कर देखो कि यहोवा कैसा भला है। क्या आपने उसे परखा है? उसे जानने के लिए आपको उसके सन्मुख आना पड़ेगा, उसको परखना होगा, उसे पुकारना होगा। क्या आप अपनी निराशा और असंतोष में उसके पास आज आएंगे? यदि हाँ, तो वह आपको सरलता से आज ही मिल सकता है। परमेश्वर इस संबंध में आपकी सहायता करे और आइए हम मिलकर प्रार्थना करें।
हमारे स्वर्गीय पिता, हम धन्यवाद देते हैं कि आप प्रार्थनाओं को सुनने वाले परमेश्वर हैं। आपकी तरफ जो पुकारते हैं उनकी प्रार्थनाओं की ओर आप कान लगाते हैं। पिता, हम आज विनती करते हैं हमारे दर्शकों के लिए जो आपको पुकार रहे हैं, जिनके हृदय टूटे हुए हैं, जिनके मनों में निराशा है प्रभु, जो जेलों में बंद है पिता, जो बिस्तरों में पड़े हुए हैं, जिन्होंने हमें प्रार्थना निवेदन लिखा है, हम प्रार्थना और विनती करते प्रभु कि आप उनकी प्रार्थनाओं को सुन ले प्रभु। उन्होंने ये प्रार्थना निवेदन हमें नहीं दिया, परंतु ये प्रार्थना निवेदन प्रभु आपको दिया है और हम उनके साथ मिलकर उनकी प्रार्थनाओं को आपके सन्मुख रखते हैं पिता, और ये विनती करते अनुग्रह करें, दया करें प्रभु, अपनी शांति और चंगाई का हाथ बढ़ाएं और हमारे दर्शकों के जीवन में प्रभु एक अद्भुत चमत्कार आज, आज करें, एक अद्भुत चमत्कार आप आज करें जिसके द्वारा से पिता वो आपकी महिमा को देखने पाए। प्रार्थना को सुनने के लिए प्रभु आपको धन्यवाद देते हैं, विनती यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। धन्यवाद दोस्तों आज के कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। और हाँ, हमारे बहुत से दर्शक हैं जो इस कार्यक्रम के द्वारा हमारे साथ मिल करके अन्य लोगों को भी प्रभु इस कार्यक्रम के बारे में बता रहे हैं। आपसे निवेदन है कि यदि आप आशीषित हो रहे हैं तो अपने मित्रों को बताएँ ताकि वे भी इस कार्यक्रम को देखें और इसके द्वारा से आशीषों को प्राप्त करें। हम निरंतर आपके लिए प्रार्थना करते रहेंगे। और जी हाँ, हमें मिस कॉल और एसएमएस करना ना भूलिएगा। प्रभु आपको आशीष दे।